हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है चंदा का घर और आज चंदा के घर पे नई स्कूटी आने वाली है। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। अरे सोनम बेटा, आखिर तुम्हारे पापा कहाँ पर रह गए हैं, अभी तक नहीं आए। मुझसे तो इंतजार ही नहीं हो रहा है, पता नहीं मेरी नई स्कूटर कैसी होगी। <laughs> आखिरकार इतने दिन के बाद जिद करने के बाद मुझे मिलने ही जा रहा है मेरी स्कूटर। अरे हाँ मम्मी पापा बस आने ही वाले होंगे, आपकी नई स्कूटर आ जाएगी तो हम उसी पे बैठ कर जाएंगे घूमने। <laughs> बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, अभी से सपने मत पालो, पहले जाकर देखो तुम्हारे पापा आ रहे हैं कि नहीं। अरे मम्मी आप जाइए ना प्लीज, देख लीजिए। अरे सोनम मेरे हाथ में बाबू है ना, मैं कैसे जाऊँ? जाओ जाओ तुम जाओ। अरे मम्मी आप भी ना बहुत ही ज्यादा चालाक हैं। अच्छा ठीक है, जाकर देखती हूँ कि पापा आ रहे हैं कि नहीं। ए, अरे पापा तो दूर दूर तक नहीं दिख रहे हैं। मम्मी पापा नहीं आ रहे हैं। अरे सोनम थोड़ी देर देखो भाई, शायद आ रहे होंगे, देखो अच्छे से। <laughs> मेरी नई स्कूटी। अरे लेकिन मेरे देखने का क्या फायदा है, जितना टाइम लगेगा आने में उतना ही तो लगने वाला है ना। है मम्मी भी ना कुछ भी फालतू का काम कराती रहती हैं। मैं जा रही हूँ पढ़ने के लिए। देखिए मम्मी अब मुझे डिस्टर्ब मत करना, ठीक है ना, मैं पढ़ाई करने के लिए जा रही हूँ। <laughs> और यहाँ पर सोनम के पापा नया स्कूटर लेकर आ जाते हैं।
अरे वाह, चलो चलो जाता हूँ, देखना सोनम की मम्मी देखकर तो खुशी हो जाएंगी। देखो सोनम की मम्मी मैं आ गया और साथ में चमचमाती स्कूटर भी साथ लाया हूँ। <laughs>
चलो प्यारे मुन्ना तुम यहाँ पर लेटो, देखो मम्मी का नया स्कूटर आ गया है, मैं जाकर देखती हूँ। <laughs> मैं तो बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। चलो चलो जाकर देखती हूँ। सोनम के पापा आप आ गए। <laughs> अरे वाह, मेरी नई स्कूटी कितनी सुंदर है, संभाल कर तो लाए हैं ना आप मेरी स्कूटर। अरे वाह देखो तो, अरे वाह मम्मी की स्कूटर आ गई है ये, चलो मैं भी देखती हूँ।
अरे वाह सोनम के पापा आपका बहुत ही ज्यादा शुक्रिया, आप ले आए स्कूटर। अरे हाँ हाँ सोनम की मम्मी एकदम नया मॉडल है, एकदम बढ़िया वाला।
अरे हाँ अच्छा चलिए चलिए सोनम के पापा अब आप हटिए, मुझे भी बैठकर देखने दीजिए ना। देखो तो रंग कितना सुंदर है स्कूटी का।
अरे हाँ हाँ सोनम की मम्मी आखिर मेरी पसंद जो है। हाँ, हाँ, बोलो कैसी लगी तुमको?
अच्छा ठीक है सोनम के पापा अब मुझे भी बैठकर देखने दीजिए, मेरा मन बहुत ही कर रहा है स्कूटर पर बैठने का। चलिए चलिए हटिए, मुझे बैठने दीजिए, हटिए।
अरे हाँ हाँ हट रहा हूँ हट रहा हूँ। अरे भाई संभाल के चलाना, संभाल के, नया नया स्कूटर है।
अरे हाँ हाँ सोनम के पापा अब देखना मैं ड्राइव करने जा रही हूँ। अरे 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 ये क्या, अरे वाह चालू हो गया। <laughs>
अरे अरे सोनम की मम्मी संभाल कर संभाल कर, देखना देखना आगे झाड़ है, संभाल कर। अरे
अरे हाँ हाँ देख लिया मैंने, ये <laughs> कितना मजा आ रहा है। चलो चलो मैं राधा के घर पर जाती हूँ। अच्छा ठीक है सोनम के पापा मैं राधा के घर जा रही हूँ उसे स्कूटर दिखाने के लिए। अरे वाह मैं भी जाऊंगी मैं भी जाऊंगी। ये तुम्हें तो पढ़ाई करनी थी ना। अरे मम्मी वो सब मैं बाद में कर लूंगी, चलिए चलिए चलते हैं। <laughs> अच्छा ठीक है सोनम, ये हम चले, चलो।
अरे अरे सोनम की मम्मी संभाल कर, ये तो सोनम की मम्मी एकदम पापा की परी जैसा स्कूटर चला रही है, किसी को ठोक वोक ना दे। अरे सोनम की मम्मी संभाल कर जाना, ठीक है ना।
और यहाँ पर राधा भी उठ गई है।
अरे वाह, सुबह हो गई है, कितनी प्यारी सुबह है। चलो गैया को चारा दे देती हूँ। और यहाँ पर राधा गैया को चारा देने के लिए जाने लगती है। ये लो प्यारी गैया, मेरी प्यारी माधुरी, अच्छे से खाओ। थोड़ी देर बाद मैं तुम्हें और दे दूंगी, अभी तो फिलहाल मैं काम करने के लिए जा रही हूँ। चलो अच्छा है कि श्याम अभी सो रहा है, जाकर जल्दी से झाड़ू मार लेती हूँ। अरे हाँ, वैसे याद आया, दीदी तो आज नया स्कूटर खरीदने वाली थी, अभी तक नहीं आई। अरे नहीं नहीं, लगता है अभी खरीदने ही गई होंगी, अभी तक नहीं आया है, वरना दीदी तो सबसे पहले मुझे ही दिखाती।
अरे देखो तो रात का पूरा रायता अभी तक फैला हुआ है, चलो समेट लेती हूँ। <laughs>
और यहाँ पर राधा झाड़ू मारने के लिए जाने लगती है। अरे देखो तो, वैसे हाँ रात में तो बहुत ही बढ़िया पालक की सब्जी बनी थी, खाकर तो मजा ही आ गया। <laughs>
ला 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 ला, हम्म, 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 ला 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 ला।
और यहाँ पर राधा झाड़ू मार रही होती है और फिर तभी वहाँ श्याम भी जाग जाता है। मम्मा मम्मा हे मम्मा मम्मा भूख। अरे ये क्या, श्याम तो जाग गया है। चलो अच्छा है कि मैंने जल्दी से रसोई में झाड़ू मार लिया। चलो जाकर देखती हूँ, बुला रहा है मेरा बेटा। अरे हाँ श्याम, बस अभी आई मैं। चलो चलो झाड़ू रख देती हूँ जल्दी से। अरे हाँ हाँ श्याम, अरे वाह मेरा श्याम पुत्र तो जाग गया। चलो चलो दीदी के घर नया स्कूटर देखने चलते हैं। और फिर तभी इतने में चंदा और सोनम राधा के घर आ जाती हैं। चलो चलो सोनम, हम पहुंच गए। चलो चलो राधा को डराते हैं। अरे राधा हट जाओ, राधा राधा हट जाओ। अरे अरे दीदी संभाल कर संभाल कर, ये क्या कर रही हैं आप, संभाल कर। <laughs> अरे राधा मैं तो मजाक कर रही थी, तुम तो डर गई। <laughs> ये देखो राधा मेरी नई स्कूटर, चलो देख के बताओ कैसी लगी तुम्हें। एकदम नई मॉडल है, अभी अभी निकली है ये स्कूटर। <laughs> इसे चलाते वक्त तो ऐसा लगता है जैसे मैं उड़ रही हूँ। अरे क्या दीदी सच में, अरे वाह ये स्कूटर तो बहुत ही सुंदर है, देखो तो। दीदी इसे चलाना सीख जाइए अच्छे से, फिर हम शॉपिंग पर जाएंगे। अरे राधा क्या मतलब कि चलाना सीख जाओ, मुझे आता है चलाना। चलो चलो लॉन्ग राइड पर चलते हैं। चलो चलो आओ बैठ जाओ, मैं तुम्हें थोड़ा सा ट्रायल देती हूँ, बहुत ही मजा आता है इसमें बैठने में। अरे नहीं नहीं दीदी रहने दीजिए रहने दीजिए। अरे दीदी को अभी चलाना भी नहीं आता है ढंग से, ऐसे थोड़ी ना बैठ जाऊं। अरे राधा ये तुम क्या खुसुर पुसुर कर रही हो, चलो बैठो इधर आओ। चलो चलो सोनम बेटा तुम उतर जाओ, राधा आंटी को बैठने दो।
अच्छा ठीक है मम्मी, मैं उतर रही हूँ। <laughs> और हाँ मम्मी बस थोड़ा सा धीरे चलाइए, बहुत ही डर लगता है।
अरे सोनम तुम मुझे मत सिखाओ। <laughs> अरे राधा वो सोनम कुछ भी बोलती है, चलो आओ तुम बैठ जाओ।
देखो श्याम मेरी नई स्कूटर। <laughs> स्कूटर स्कूटर। अरे अब चलो भी राधा जल्दी बैठ जाओ।
अरे हाँ हाँ दीदी ठीक है बैठती हूँ। हाल तो जलाल तू आई बला को टाल तू, दीदी मैं बैठ गई। अरे अरे क्या कर रही है, अरे अरे राधा रुक जाओ, देखो शुरू हो गई ये। अरे दीदी थोड़ा धीरे धीरे चलाइए धीरे।
अरे हाँ हाँ राधा ये मजा आ रहा है।
अरे नहीं दीदी धीरे, दीदी गैया गैया आ आ आ।
और फिर तभी यहाँ राधा और चंदा का एक्सीडेंट हो जाता है। आह दीदी मेरा सर, आह अरे राधा तुम ठीक तो हो ना? अरे नहीं ये सब क्या हो गया, मुझे माफ कर दो राधा। आह दीदी। <laughs> और यहाँ पर दोनों को सर में बहुत ही ज्यादा चोट लग जाती है। आह आह अरे अरे ये क्या मम्मी, मम्मी क्या हुआ? अरे नहीं मम्मी, अरे मम्मी उठिए उठिए जल्दी से उठिए, क्या हुआ आपको? हे मम्मी मम्मी उठो उठो। अरे नहीं मम्मी मैं आपको इसीलिए कह रही थी कि धीरे चलाइएगा, लेकिन आप तो मेरी बात ही नहीं मानी। अरे नहीं कोई है क्या यहाँ पर? बचाओ मेरी मम्मी का औलाद आंटी का एक्सीडेंट हो गया है, जल्दी बचाओ कोई। अरे यहाँ पर तो कोई भी नहीं है। अरे नहीं मैं क्या करूँ? ए, मम्मी मम्मी उठो उठो। हाँ। अरे श्याम तुम मत लो, ठीक है ना? चलो हम जल्दी से दोनों को बचाते हैं। चलो मैं जल्दी से मम्मी को खटिए पर लिटा देती हूँ। आ सोनम बचाओ। अरे हाँ मम्मी मैं यहीं पर हूँ, आप चिंता मत कीजिए। चलिए चलिए अब ध्यान से उठिए, मैं आपको खटिए पर लेकर चलती हूँ और आपका फर्स्ट एड कर देती हूँ। आह दीदी, अरे राधा आंटी आप चिंता मत कीजिए, आपको कुछ भी नहीं होगा। रुकिए रुकिए, चलिए मम्मी उठिए ध्यान से। आह सोनम, आह अरे मम्मी आप चलिए चलिए खटिए पर लेट जाइए जल्दी से, आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी आप सबका फर्स्ट एड कर देती हूँ। आह सोनम, सोनम जल्दी से राधा को देखो, कहीं राधा को ज्यादा चोट तो नहीं आई है ना, देखो जल्दी। अरे हाँ मम्मी मैं वही देखने जा रही हूँ। राधा आंटी मैं आ रही हूँ, आप चिंता मत कीजिए। और यहाँ पर सोनम दोनों को खटिए पर ले जाकर लेटाने लगती है। चलिए राधा आंटी धीरे धीरे। और यहाँ पर दोनों को बहुत ज्यादा दर्द हो रहा होता है। आप दोनों चिंता मत कीजिए, मैं अभी फर्स्ट एड लेकर आती हूँ। चलो चलो जल्दी जाती हूँ, दोनों को मरहम पट्टी करनी पड़ेगी। कहाँ पर है? अरे हाँ वो रहा फर्स्ट एड बॉक्स, जल्दी से लेकर आती हूँ। और यहाँ पर सोनम फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आने लगती है। मिल गया मिल गया मम्मी, रुकिए मैं अभी आती हूँ। चलो जल्दी से खून पोंछ देती हूँ, देखो तो कितना ज्यादा खून बह गया है। आह सोनम धीरे। अरे मम्मी चिंता मत कीजिए, आप दोनों ठीक हो जाएंगे, ज्यादा चोट नहीं लगी है, ठीक है ना? अरे चलो जल्दी से पट्टी भी बांध देती हूँ, वरना बहुत ज्यादा खून गिर जाएगा। और यहाँ पर सोनम मरहम पट्टी भी करने लगती है। चलो मम्मी का भी कर देती हूँ। <laughs> मरहम पट्टी मरहम पट्टी। <laughs> और यहाँ सोनम ने दोनों का मलहम पट्टी कर दिया है। आप चिंता मत कीजिए, ठीक हो जाएंगी आप जल्दी ही। और फिर तभी यहाँ चंदा और राधा को होश आ जाता है। आह आह मेरा सर दीदी बहुत ही दर्द हो रहा है। अरे वाह अरे वाह, मम्मी को होश आ गया, राधा आंटी को होश आ गया ये। हे, हे, मम्मी मम्मी मम्मी। अरे वाह सोनम तुम तो बहुत ही ज्यादा होशियार हो। अरे हाँ सोनम। और यहाँ दोनों ठीक हो जाती हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video.